राजस्तान में कॉंग्रेस के दो बड़े नेताओं सचिन पाइलेट और मुखे मंतरी अशोग गहलोद के दीच की जंग जग जाहिर है और ये इंटर्नल कॉंफिक्ट अब इंटर्नल नहीं रह गया है इसका एक उधारन है ये वीडियो जिसमें गहलोद और पाइलिट के समर्थकों में देद अनादन चल रही है इस पूरे घटनकरम में एक तरफ सीम अशोग गहलोद के समर्थक माने जाने वाले राम चंदर चौधरी थे तो वहीं दूसरी तरफ से पूर्व उपमुख्यमंत्री सचिन पाइलिट के समर्थक विजे जैन जिनके साथ बड़ी संख्या में पाइलिट समर्थक मौजूद थे दरसल आज अजमेर में AICC की सचिव और राजस्थान की सह प्रभारी अमरता धवन को शहर के कॉंग्रिस पद अधिकारियों से फीडबैक लेना था लेकिन अमरता धवन के पहुचने से पहले ही शहर जिला कॉंग्रेस और देहाद के कारिकरताओं में मारपीट चुरू हो गई जिसके बाद शहर जिला कॉंग्रेस के अध्यक्ष विजे जैन के नेत्रत्व में पदादीकारियों ने कारिकरम का भहिशकार कर दिया करीब दो घंटों तक चले इस कारिकरम के बाद तकरार मारपीट में तबदील हो गई और जम कर लात घूसे चले यानि इतना तो साफ है कि अब राजस्थान में कॉंग्रेस के पाइलेट और गहलोत की ये लड़ाई समर्थकों तक आप पहुची है अब आगे आने वाले दिनों में ये लड़ाई कहां तक पहुचती है ये